Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello friends, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiv tech smart में। आज आप लोगों के लिए फिर से एक और एचपी के i three eleven generation laptop की अनबॉक्सिंग करने वाला हूं। और जो इस लैपटॉप में सबसे ज़्यादा स्पेशल है वो है एचपी का 360 Convertible Laptop. अभी मैंने कुछ टाइम पहले एचपी के 360 Convertible वाले लैपटॉप की अनबॉक्सिंग की थी, उसका वर्जन i three में टेन जनरेशन था। और आज मैं जिस लैपटॉप की अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ वो है i three eleven generation, जिसकी मॉडल की मैं बात करूँ तो fourteen D W one zero three six T U यह इसका मॉडल है। और इसी लैपटॉप की करेंगे आज अनबॉक्सिंग, देखेंगे इसकी बिल्ड क्वालिटी और एचपी ने क्या इंप्रूव किया है। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों का बजट 48,000 के आसपास है और अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आप लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल वीडियो रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Audio Jungle.
तो फ्रेंड्स, बॉक्स को ओपन करने से पहले कर लेता हूं मैं इसके मैन्युफैक्चर की बात। तो मैन्युफैक्चर दी हुई है 2021 और जो बॉक्स पे एमआरपी दी हुई है वो 60,000। वैसे मैं, मैं आपको बताऊं, वीडियो के लास्ट में मैं बताऊंगा ये कितने रुपए का आपको मिल जाएगा। बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी सी बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। बॉक्स को ओपन करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसी टेक से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। तो बॉक्स को करते हैं ओपन और सबसे पहले एचपी की जो सील दी हुई है उसको करता हूँ मैं ब्रेक। तो यहाँ बॉक्स कंटेंट की बात करते हैं। तो बॉक्स कंटेंट की बात करें तो यहाँ सबसे पहले अपने को मिल जाती है पावर कॉर्ड। यहाँ मैं इसके एडेप्टर की बात करूँ तो वही एचपी में अधिकतर 65 वोल्ट का एसी पावर एडेप्टर दिया हुआ है और ये आपको फास्ट चार्जिंग में काफ़ी मदद करेगा। और इसको भी रखते हैं साइड में। और ये दिया हुआ है इसका पेपर वर्क, जब भी आप फ्री रहो तो आप इसे रीड कर सकते हो। तो यहाँ फ्रेंड्स जो पैकिंग दी हुई है वो काफ़ी यूनिक पैकिंग देखने को मिल रही है मेरे को। यहाँ आपको इसको रिमूव करना रहेगा और इनको मैं रखता हूँ साइड में। फ्रेंड्स, जब भी आप नया लैपटॉप परचेज करते हो तो यहाँ एचपी की तरफ से सील दी हुई है, इस सील को करता हूँ मैं ब्रेक और इसकी पॉलीथीन को भी मैं करता हूँ रिमूव। तो फ्रेंड्स ये है लैपटॉप का फर्स्ट लुक और यहाँ सेंटर में एचपी की दी हुई है ब्रांडिंग। और मैं कलर की मैं बात करूँ तो नेचुरल सिल्वर कलर दिया हुआ है।
और क्या यूनिक डिज़ाइन लग रही है, काफ़ी यूनिक लग रहा है ये लैपटॉप। और फ्रेंड्स यहाँ आपको नीचे की तरफ मिल जाती है पेविलियन की ब्रांडिंग। मैं आपको बता ही देता हूँ कि पेविलियन सीरीज़ काफ़ी अच्छी सीरीज आती है एचपी की। लैपटॉप को ओपन करने से पहले इसके लेफ्ट साइड पोर्ट्स की बात करूँ तो यहाँ आपको पावर पोर्ट दिया हुआ है और आपको H D M I two point zero मिल जाता है इसमें। और यहाँ आपको 3.2 U S B type A port दिया हुआ है और साथ ही में इसमें आपको type C three point one U S B port जो कि आपको डिस्प्ले और फास्ट चार्जिंग के लिए आप इसे यूज कर सकते हो। और लास्ट में आपको मिल जाता है S D card reader slot. Laptop के लेफ्ट साइड पोर्ट्स की बात करूं तो यहाँ स्टार्टिंग में दिया हुआ है U S B three point two U S B port और यहाँ आपको मिल जाता है three point five M M audio jack और यहाँ दिया हुआ है एच पी हीटसिंक वेंट। और लैपटॉप के बैक पैनल की कर लेते हैं बात। लैपटॉप के बैक पैनल की मैं बात करूं तो यहाँ आपको दो बड़ी बड़ी रबर ग्रिप दी हुई हैं जो आपके लैपटॉप में एक अच्छी ग्रिप बनाए रखेंगी और जैसा ही स्पेस रहेगा तो कूलिंग भी आपका लैपटॉप रहेगा। और यहाँ बीच में आपको मिल जाता है एयर वेंट और यहाँ विंडो 10 की ब्रांडिंग देखने को मिल रही है। और फ्रेंड्स ये है व्हाट्सअप सपोर्ट। जब भी आपके लैपटॉप में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप व्हाट्सअप पे चैटिंग करके अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन करवा सकते हो। और बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से लैपटॉप को कर लेते हैं ओपन। लैपटॉप को करते हैं ओपन। यहाँ मैं इस लैपटॉप के सबसे पहले वेब कैम की बात करूं तो यहाँ अपने को H P wide vision H D camera दिया हुआ है विथ इंटीग्रेटेड ड्यूअल एरे के साथ। तो यहाँ मैं इसके डिस्प्ले की मैं बात करूं तो 14 इंच की full H D I P S display दी हुई है। और मैं बेजल्स की बात करूं तो नैरो बेजल्स दिए हुए हैं, बेजल्स तो ना के बराबर ही हैं फ्रेंड्स। और यहाँ आपको एज टू एज ग्लास भी देखने को मिल जाता है। और फ्रेंड्स यहाँ आगे की तरफ दी हुई है एचपी की ब्रांडिंग और आगे की तरफ ही दिए हुए हैं ड्यूल स्पीकर जो प्रोवाइड करवाए हैं बैंग एंड ओल्फसन की तरफ से, जो कि HP audio boost dual speaker के साथ आते हैं। और अभी इनका ऑडियो टेस्ट भी मैं आपको कराऊंगा। इस लैपटॉप के मैं कीबोर्ड की मैं बात करूँ तो नेचुरल सिल्वर कीबोर्ड दिया हुआ है विथ न्यूमेरिकल तो मिलेगी नहीं क्योंकि 14 इंच का लैपटॉप ही है। और साथ ही में इसमें आपको मिल जाएगा बैकलिट कीबोर्ड का सपोर्ट। जब भी आप नाइट में वर्क करो तो आपको आसानी रहेगी। और फ्रेंड्स यहाँ दी हुई है पेविलियन की ब्रांडिंग और यहाँ आपको आगे की तरफ चार छोटी छोटी रबर ग्रिप भी दी हुई हैं क्योंकि डिस्प्ले कभी भी कीबोर्ड पर टच ना हो। ये फीचर्स भी मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। और फ्रेंड्स यहाँ इसके मैं टच पैड की मैं बात करूँ तो एच पी इमेज पैड दिया हुआ है जो कि मल्टी टच जेस्चर और प्रिसीजन टच पैड सपोर्ट के साथ आता है। और फ्रेंड्स यहाँ माइक्रोसॉफ्ट की ब्रांडिंग आपको देखने को मिल रही है। इसमें आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस भी होम एंड स्टूडेंट के लिए मिल रहा है। और यहाँ आपको इंटेल कोर आई थ्री की ब्रांडिंग देखने को मिल रही है। और फ्रेंड्स यहाँ जस्ट इंटेल की ब्रांडिंग के ऊपर ही आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिल रहा है, तो आपको सिक्योरिटी के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। और यहाँ दी हुई है बी एंड ओ की ब्रांडिंग। और फ्रेंड्स मैं लैपटॉप को बूट सेटअप कर लेता हूँ और फिर टेस्ट करते हैं इसकी परफॉर्मेंस।
तो फ्रेंड्स यहाँ अपने लैपटॉप का बूट सेटअप हो गया है और जो बूट सेटअप में टाइम लगा है वो दो से तीन मिनट ही लगे हैं और वो सभी कमाल एसएसडी का ही होता है। तो फ्रेंड्स मैं इस लैपटॉप की आपको प्रॉपर्टी चेक करा रहा हूँ। सबसे पहले मैं सीपीयू की यहाँ में बात करूँ तो यहाँ अपने को Intel core i three triple one five G four processor दिया हुआ है और मैं क्लॉक स्पीड की मैं बात करूँ तो वन पॉइंट सेवन गीगाहर्ट्ज़ दी हुई है और आप इसे इंटेल टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी से फोर पॉइंट वन तक यूज कर सकते हो। और फ्रेंड्स यहाँ मैं इसकी मेमोरी की यहाँ मैं बात करूँ तो यहाँ अपने को आठ G B D D R four RAM दी हुई है, थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की सिंगल स्लॉट में रैम लगी हुई है और दो स्लॉट मिलते हैं अपने को, आप इसे एक्सपेंडेबल कर सकते हो सिक्सटीन जी बी तक है। और यहाँ मैं इसमें मेमोरी की तो बात हो ही गई और डिस्क की बात कर लेते हैं। इस लैपटॉप में मैं स्टोरेज की यहाँ मैं बात करूँ तो ये अपने को टू फिफ्टी सिक्स की N V M E W D company की प्रोवाइड करवाई है। और मैं आपको बताता ही हूँ कि सीगेट डब्ल्यू डी का ही एक अच्छा नाम है मार्केट में और ये इसी का ही कमाल था कि इतनी साथ इतनी फास्ट अपना लैपटॉप बूट हो रहा था। और फ्रेंड्स यहाँ मैं इसके जीपीयू की यहाँ मैं बात करूँ तो यहाँ इसमें integrated four G B Intel U S D graphics आपको देखने को मिल रहा है। फ्रेंड्स यहाँ मैं इस लैपटॉप में आपको वीडियो क्वालिटी टेस्ट कराने जा रहा हूँ और वीडियो की जो फुटेज आपको देखने को मिलेगी फ्रेंड्स वो मेरे घर की ही है जहाँ मैं रहता हूँ। तो मैं आपको टेस्ट करा रहा हूँ क्योंकि आपको तो पता ही है कि अभी आजकल कॉपीराइट का कितना बड़ा इशू हो गया है। तो फ्रेंड्स मैंने इस लैपटॉप में आपको वीडियो क्वालिटी और ऑडियो क्वालिटी टेस्ट कराई, काफ़ी अच्छी ऑडियो क्वालिटी भी थी, वीडियो क्वालिटी। और फ्रेंड्स इस लैपटॉप में 360 Convertible Laptop है तो इसमें कुछ सेंसर दिए हुए हैं जिसमें एक्सेलेरोमीटर दिया हुआ है, जायरोस्कोप दिया हुआ है और ई कंपास सेंसर आपको इसमें देखने को मिलेंगे। और ये फीचर्स मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। और फ्रेंड्स आप इसे एज ए टैबलेट भी यूज कर सकते हो इस लैपटॉप को। तो फ्रेंड्स मैं आपको चला के दिखा रहा हूँ। अब जैसे ही मैंने ये इसे रोटेट कर दिया है 360 तक, तो पीछे जो कीबोर्ड दिया हुआ है इसमें बैकलिट, वो अब वर्क करना बंद कर दिया है और आप इसे यूज कर सकते हो। तो यहाँ मैं इसे फिंगर से चला रहा हूँ फिलहाल। माई कंप्यूटर, क्या बात है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। और I three के अंदर आपको पेन मिलेगा नहीं, वो आपको अलग से परचेज करना रहेगा। और वैसे इतनी रिक्वायरमेंट भी नहीं है उसकी।
तो फ्रेंड्स मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ एज ए टेबलेट, काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है ये और काफ़ी अच्छी स्पीड मिल रही है अपने को। और जो इंटरनेट में इसमें यूज़ कर रहा हूँ वो भी काफ़ी अच्छी स्पीड मिल रही है मेरे को, काफ़ी स्मूथ चल रहा है इंटरनेट भी। तो फ्रेंड्स यहाँ अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आप लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल ये रहेगा ये वाला लैपटॉप, अगर आप इसे परचेज़ करते हो। आप इसे एज ए एक्सेल में अगर कोई भी वर्क कर रहे हो तो आप इसमें एंट्री वगैरह सब कुछ यहाँ से आप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने इसमें वर्ड भी ओपन कर लिया है और अगर आपको वर्ड में भी वर्क करते हो तो मैं फ़िलहाल अपना नाम टाइप कर देता हूँ। और अगर आप लोगों को मेरा नाम पता नहीं है तो मेरा नाम कृष्ण कुमार है। तो काफ़ी अच्छे से ये इस वर्क कर रहा है। एक्सेल के अंदर मैं इसमें वर्क किया हूँ और वर्ड के अंदर भी काफ़ी मेरे को अच्छा रेस्पॉन्स देखने को मिल रहा है इसका। तो फ्रेंड्स यहाँ इसके वेबकैम की क्वालिटी भी टेस्ट कर लेते हैं। H P wide vision H D camera दिया हुआ है और क्वालिटी मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी आनी चाहिए कैमरे की। और फ्रेंड्स ये है वेबकैम की क्वालिटी, फ़ोटो भी क्लिक करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स कैमरे की क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है मेरे को। तो फ्रेंड्स ये था एचपी का 360 Convertible Laptop और अभी मैंने इसके आपको परफॉर्मेंस टेस्ट कराई। वीडियो क्वालिटी तो काफ़ी लाजवाब लग रही है और ऑडियो भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है क्योंकि बी एंड ओ ने जो प्रोवाइड करवाया है। और फ्रेंड्स ओवरऑल इस लैपटॉप की मैं बिल्ड क्वालिटी की मैं बात करूँ तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ओसम दी हुई है और आपको तो पता ही है कि एचपी की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी आती है। और फ्रेंड्स ये 360 Convertible Laptop है, आप इसे एज ए टैबलेट की तरह भी यूज कर सकते हो और काफ़ी आपको मज़े आने वाले हैं। आप इसमें सब वर्क कर सकते हो, 360 तक आप इसे रोटेट कर सकते हो। और जो इसमें हिंज की जो क्वालिटी दी गई है वो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी के हिंज प्रोवाइड करवाई है एचपी इस बार। और फ्रेंड्स इस लैपटॉप में मैं ऑपरेटिंग सिस्टम की मैं बात करूं तो window 10 home single language 64 bit में आपको लाइफ टाइम के लिए मिल जाती है। और साथ ही इसमें आपको मिल जाएगा एम एस ऑफिस 2019, उसका भी एक्टिवेशन आपको लाइफ टाइम के लिए मिलता है। और ओवरऑल इस लैपटॉप के मैं वेट की मैं बात करूं तो 1.7 केजी का वेट आपको इसमें देखने को मिल रहा है। और फ्रेंड्स बैकलिट कीबोर्ड का सपोर्ट मिल ही रहा है। आई थ्री इलेवन जनरेशन का प्रोसेसर दिया हुआ है, आठ जी बी की D D R four RAM दी हुई है, थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की। और स्टोरेज की मैं बात करूं तो यहाँ स्टोरेज आपको इसमें मिल जाएगा टू फिफ्टी सिक्स और आप उसे अपग्रेड कर सकते हो। और ओवरऑल ये लैपटॉप मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। और सिक्योरिटी के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो आपको इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल रहा है। इसमें लेटेस्ट वाईफाई सिक्स का सपोर्ट आपको इसमें मिल जाएगा और साथ ही इसमें आपको फाइव पॉइंट जीरो ब्लूटूथ मिल रहा है। तो फ्रेंड्स ओवरऑल लैपटॉप काफ़ी अच्छा है। बैटरी बैकअप की बात करें तो कंपनी क्लेम कर रही है आठ से दस घंटे का, और वैसे मैंने इसे यूज़ किया है तो मेरे को आठ घंटे के आसपास इसका बैटरी बैकअप मिल रहा है। तो फ्रेंड्स मैं इस लैपटॉप की प्राइसिंग की मैं बात करूं तो ये फोर्टी एट थाउजेंड से फोर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। और आपको तो पता ही है कि Amazon Flipkart पे ऑफर सेल चलती रहती है, तो वहाँ आपको वन थाउजेंड से फिफ्टीन हंड्रेड रुपये तक अगर आपको कैशबैक मिल जाता है। तो ओवरऑल ये फ्रेंड्स अगर आपको फोर्टी एट थाउजेंड में मिलता है तो इस प्राइस में काफ़ी अच्छा लैपटॉप है, क्योंकि आई थ्री इलेवन जनरेशन का प्रोसेसर है, आपको I P S display मिल रही है और सारे जो कंपोनेंट्स इसमें यूज किए गए हैं वो लेटेस्ट हैं। और फ्रेंड्स इस लैपटॉप में मेरा अगर आप ओपिनियन मानो, अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आप इसमें आप इसे परचेज कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहां जाके आप इसे चेकआउट कर सकते हो। बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.